nariyal ke laddu खाना सभी को बहुत पसंद है और इसे बनाना भी उतना ही आसान है। बहुत ही आसान तरीके से मैं nariyal ke laddu बनाना बताऊंगी। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे किचन में COOK WITH SIMRATJEET। चलिए तो मैं शुरू करती हूँ nariyal ke laddu बनाना। ये कच्चे नारियल से मैंने लड्डू बनाया है। कच्चे नारियल को निकाल के उसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया। मैंने उसका ब्लैक वाला भाग नहीं निकाला। आप चाहें तो उस ब्लैक वाले भाग को निकाल लें, ऊपर का जो कवर होता है, मैंने वो उसी में छोड़ दिया है। अब इसे, उम, जार में डाल के, मिक्सी के जार में डाल के उसको थोड़ा पीस लेना है। पीसने के बाद देखिए इस टाइप से हो जाएगा बुरादे के जैसा। गैस ऑन करें, गैस की फ्लेम लो रखें, कढ़ाई को चढ़ाएं। कढ़ाई में दो चम्मच घी डालें। दो चम्मच घी में सारा वो नारियल का जो बुरादा मैंने पीसा था, नारियल को जो पीसा था वो बुरादा पूरा डाल दें। उसे थोड़ी देर भून लें। जब उसमें अच्छी सी स्मेल आने लगे भूनने की, देखिए अच्छी तरह से भून लें उसे, फ्लेम हाई नहीं करें। भूनने के बाद उसमें दो कप मैंने फुल क्रीम दूध डाल दिया है। दूध डालने के बाद थोड़ी देर और भुनें। दो कप दूध है, इसे थोड़ी देर और भुनें। भूनने के बाद जब दूध इसका सूख जाए तब इसमें आप गुड़ मिलाएं। गुड़ नहीं मिलाना है तो चीनी भी मिला सकते हैं, मैंने तो गुड़ मिलाया है। गुड़ मिलाएं। गुड़ मिलाने के बाद इसे फिर से चलाएं और चलाते हुए एकदम थोड़ा गीला हो जाएगा नारियल का बुरादा। थोड़ी देर के बाद वो सूख जाता है अच्छी तरह से, तो फिर इसे नीचे उतारें। नीचे उतार के फिर इसे पाँच मिनट ठंडा होने दें। देखिए अच्छी तरह से सूख गया है, सुखा लेना है अच्छी तरह से। अब इसे नीचे उतार के इसे पाँच मिनट के ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद गोल गोल करके किसी भी शेप में आप अपना लड्डू तैयार कर लें बना के। लड्डू बना के तैयार हो गए हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है और सुपर टेस्टी लड्डू बनते हैं। मैंने इसमें गुड़ मिलाया है, आप चाहें तो इसमें चीनी भी मिला सकते हैं। रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर एक नए रेसिपी के साथ।